नमस्कार मैं हूँ शिपकंद गोतम और मैं हूँ नफीसा खान और एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका हमारे खाश शो अतीत के पन्नों में दोस्तों महा भारत का हर एक करदार अपने आप में संपूंण है और महर्शी वेध व्याज से हर एक करदार को खास गुंड़ दिया है चाहे वो धर्म के ज्याता युदिष्टिर हों आज हम आपको कहानी सुनाएंगे दान वीर कर्ण की साथ ही बताएंगे कर्ण को तीर लगने के बाद मिले वर्दान की कहानी कि कर्ण का अंतिम संसकार किस ने किया सुर्य पुत्र होने की वज़े से कोई भी कर्ण का वद नहीं कर सकता था इतना ही नहीं कर्ण के जन्म के वक्त से ही वो कवर्च और कुंडल धारी थे उनके पास एक ऐसा कवच था जिसपर कभी भी कोई भी वार नहीं हो सकता था और ना ही कोई तीर उसे भेच सकता था लेकिन द्युद्ध से ठीक पहले कुंती ने वो कवच और कुंडल कर्ण से मांग लिये कर्ण इतने बड़े दानवीर थे कि एक भाल भी नहीं सोचा और दान दे दिया इतना ही नहीं कर्ण ने ये भी कहा कि पांडव हमेशा पांच रहेंगे अगर रजुन की मौत हुई तो मैं पांडव की तरफ आ जाओंगा और अगर मेरी मौत हुई तो भी पांडव पांच रहेंगे महावली कर्ण एक प्राकरमी योद्धा थे उन्हें हर अस्तर और सस्तर का ग्यान था इसके साथ महावली कर्ण को दुनिया में या कहें कि आज के ध्यास में भी दानवीर कर्ण के नाम से जाना जाता है इसकी भी बड़ी वजह रही थी पांडवों के सामने महाभारत का युद्ध जीतने में सबसे बड़ा रोड़ा कर्ण थे क्योंकि उनको मारना बहुत मुश्किल था वो सूर्यपुत्र थे जिसकी वजह से उन पर हधियार चलाना तो बहुत दूर की बात थी उनके आसपास भटकना भी पांडवों के लिए बहुत मुश्किल हो रहा था नियती ने तो कर्ण की मृत्यू तयकर रखी थी लेकिन इसके पीछे पांड़ों का छल भी बताया जाता है जैसे धर्थी में कर्ण के रद्का पहिया अधस जाना प्रमास्त्र का प्रयोग ना कर पाना भी कर्ण की मृत्यू का कानर बना और मरते वक्त भी दानवीर कर्ण की परिक्षा भगवान कृष्ण ने किस प्रकार ली इसकी भी एक विशेश कहानी है दानवीर कर्ण जब आंखरी सांसे ले रहे थे तब भगवान कृष्ण ने उनकी एक अंतिम परिक्षा लेनी चाही कृष्ण दानवीर कर्ण के पास पहुँचे और कहा कि तुम एक दानवीर कहलाए जाते हो मुझे तुमसे कुछ दान चाहिए कर्ण के पास उस वक्त कुछ नहीं था पर उसे ध्यान आया कि उसका एक दान सोने का है तो कर्ण ने मरनासन हालत में भी एक पत्तर उठाया और अपना दान तोड़कर भगवान कृष्ण को दान सवरू भेट कर दिया कर्ण को भगवान श्री कृष्ण ने तीन वर्दान दिये पहले वर्दान में कर्ण ने ये मांगा कि उनके जैसे लोगों का उत्तान हो जो चल जो अपमान उन्हें एक सूत पुत्र होने के नाते सहना पड़ा है वो किसी और को सहना ना पड़े दूसरा वर्दान उन्होंने ये मांगा कि वो अगले जन्म में किसी अवतार के रुप में श्री कृष्ण के राज में ही जन्म ले और तीसरे वर्दान में उन्होंने ये मांगा कि उनका अंतिम संस्कार ऐसी जगा पे हो जहां कोई भी पाप ना हुआ हो कर्ण के अंतिम संसकार को लेकर पांडव और कोरव दोनों आमने सामने आ चुके थे दुर्योधन कर्ण को अपने भाई की तरह मानता था अपने दोथ से ज़दा मानता था वहीं जब पांडवो को पता चला कि कर्ण उनका बड़ा भाई था तो वो बेहद दुखी हुए युधिश्टर कर्ण की हत्या का दोश्मान कर अपने उपर कौप में चले गए लेकिन उन्होंने निनलिया कि अब वो कर्ण का अंतिम संसकार करेंगे युधिश्टर जीवन में पहली बार अपनी माता कुंती पर भी बेहद क्रोधित हुए कि उन्होंने इतना बड़ा सच उनसे छिपाये रखा लेकिन कर्ण ने भगवान से एक बरदान मांग लिया था कि उनका अंतिम संसकार ऐसी जगे हो जहां पर पाप ना हुआ हो इधर कौरव और पांडव कर्ण के अंतिम संसकार को लेकर आमने सामने आ गए थे आज एवन कर्ण के दोस्त रहे दुर्योधन ने कर्ण के पार्थिव शरीर पर अपना अधिकार जमाया और अंगराज कर्ण के अंतिम संसकार को अपने हाथों से कर्णे का निश्चय किया लेकिन कर्ण का अंतिम संसकार ना तो दुर्योधन कर सका ना ही योधिश्टर कर सके क्योंकि कर्ण ने अपने अंतिम संसकार का वर्दान सोयम भगवान कृष्ण से मांगा था मरते समय कर्ण को वर्दान देते हुए भगवान श्री कृष्ण ने उसकी सारी बाते स्विकार कर ली, परंतु तीसरे वर्दान से भगवान कृष्ण दुविधा में आ गए और ऐसी जगह सोचन लगे जहां पाप ना हुआ हो, परंतु भगवान कृष्ण को ऐसी कोई जगह वर्दान देने की वचन बद्धता थी, इसलिए कर्ण का अंतिम संसकार भगवान कृष्ण ने अपने ही हातों से अपनी हथेली पर किया और कर्ण को दिये वर्दान को पूरा किया इस तरीके से कर्ण को विश्णु अवतार कृष्ण दवारा अंतिम संसकार की जाने के बाद बैंकुट धाम जो है वो नसीब हुआ आपको ये भी बता दें कि कोरों की तरफ से लड़ने वाले सभी योद्धाओं में कर्ण एक मातर ऐसे योद्धा थे जिनको बैंकुट धाम नसीब हुआ था अगर बात करें भिश्ण पिताम की तो वो ब्रहम लोग गए थे क्योंकि उनकी मा गंगा ब्रहम लोग से थी और वहीं पर निवास करती थी इसलिए जब भिश्ण पिताम की मृत्य हुई तो वो सीधा ब्रहम लोग गए एक बात इससे ये भी सिद्ध होती है कि कर्ण ने जिस तरीके से पूरी उम्र अधम का साथ दिया लेकिन उनके कर्म ऐसे थे जिसके वज़े से खुद भगवान शिरे कृष्ण को उनका अंतिम संस्कार अपनी हथेली पर करना पड़ा और उनको वैकुरधाम की प्राप्ती भी हुई तो ये थी कहानी कर्ण के अंतिम संस्कार से जुड़ी आज की एक कहानी आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा और अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब सरूर करें